मित्रो सब्सक्राइब कीजिए जोतिष्णिकेतन चैनल को और बेल आइकन को दवाईए नई वीडियो देखने के लिए सबसे पहले मित्रो नमस्कार आपको हसाने के लिए एक चुटकुला सुनाते हैं पोटे से कस्बे के एक स्कूल में एक दिन निरिक्षक पहुंचा आठवी कक्षा के छात्रों का रेइस्टर उलटकर उसने करम संख्या एक का नाम पुकारा और उससे पूछा साजा के पिता का नाम क्या था लड़का कुछ नहीं बोला चुप रहा लड़के को मौन देखकर निरिक्षक को गुस्सा आगया उसने कहा तुम इतना भी नहीं जानते तो क्या पढ़ते हो लड़के ने प्रति उत्तर में कहा दरसल मैं एक लड़के के एवज में आया हूँ असनी छातर आज नहीं आया बुस्से में आगबा बुला हुए निरिक्षक ने सिक्षक को बलवाया शिकाज सुनकर सिक्षक ने कहा असनी लड़के को मैं मज़ा चखा देता लेकिन दरसल आज इनके क्लास टीचर छुट्टी पर है और मैं उनके एवज में आया हूँ बाद में निरिक्षक ने जब हेड मास्टर को बलवाया उसने भी यही कहा कि वे हेड मास्टर के छुट्टी रहने पर उसकी जगा पर आया है इसलिए कारवाई करने में असमर्थ है उसने चिला कर कहा यदि मैं अपने दरिक्षक मित्र के एवज में नहीं आया होता तो तुम सब की छुट्टी कर देता हूँ